हेलो, कैसे हो आप लोग? Welcome back to my channel. आज आलू की बेसन वाली सब्जी बनाएँगे, सूखी सब्जी। बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही कम मसाले के साथ में बनाएँगे, बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगा। चार से पाँच मीडियम साइज़ का आलू लेंगे और इसे धोकर साफ़ कर लेंगे। आलू को पहले एक आलू को चार पीस में कट कर लेंगे, फिर इसे इस तरीके से मीडियम साइज़ का इसका टुकड़ा कर लेंगे। ज़्यादा बड़ा साइज़ रखेंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा इसे पकाने में। आप चाहे तो छोटे वाले आलू को गोल गोल काट कर भी इसे बना सकते हैं। इस तरीके से सारे आलू को कट कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है बेसन वाले आलू की सब्ज़ी, सूखी सब्ज़ी बनाएँगे। सारे आलू को इस तरीके से ही कट करेंगे। सारे आलू को काट कर आप चाहे तो इसे धोकर भी बना सकते हैं, काट कर धो लें। सारे आलू को काट कर बोल में डालेंगे। सारे आलू को काट कर बोल में डाल लिए हैं। इसमें सूखे मसाले डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच आंवला का पाउडर डालेंगे। आपके पास आमचूर पाउडर है तो आमचूर पाउडर ही डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर डालेंगे, कलर वाली मिर्च डालेंगे, कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे थोड़ा सा। सारे मसाले को डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। मसाले को आलू में अच्छे से कोट कर लेंगे। सारे आलू में अच्छे से कोट कर लिए हैं मसाले को। बहुत ही कम मसाले के साथ में बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होगा। सारे मसाले को मिक्स कर लिए आलू में, इसे ढक कर रखेंगे। आठ से दस मिनट के बाद इसे चेक कर लेंगे। मसाला अच्छे से कोट हो गया है आलू के ऊपर। आलू के ऊपर बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। एक बार इसे मिक्स कर लेंगे, फिर इसमें बेसन डालेंगे। दो चम्मच पहले बेसन डालकर इसे मिक्स कर लेंगे, फिर इसे चेक कर लेंगे। अगर और बेसन लगेगा तो फिर से एक चम्मच और डाल लेंगे। दो चम्मच बेसन डालकर इसे पहले मिक्स कर लिए हैं। बेसन थोड़ा सा कम लग रहा है, एक चम्मच और इसमें बेसन डालेंगे। ज़्यादा बेसन नहीं डालना है, बस इसे कोट करना है बेसन से आलू को। एक चम्मच और बेसन डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। एक पैन गर्म करेंगे, पैन में एक चम्मच तेल डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच ही डालेंगे। तेल डालकर पैन को गर्म कर लेंगे। बहुत ही कम तेल में ही बनकर तैयार हो जाएगा सब्जी। तेल को फैला लेंगे पैन में इस तरीके से। तेल गरम हो गया है, इसमें आलू को डालेंगे। एक एक करके आलू को इस तरीके से फैला कर डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे आलू को। इस तरीके से चम्मच से ही डालेंगे इसे। सारे आलू को पैन में डाल लेंगे।
पैन में डालकर इसे ढककर दो से तीन मिनट के बाद इसे मिक्स करेंगे। तुरंत इसे मिक्स नहीं करेंगे। सारे आलू को डाल लिए हैं और ढक्कन लगाकर दो मिनट के बाद इसे चेक कर लेंगे। दो मिनट हो गया, ढक्कन हटाकर इसे चेक कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे आलू को। छः से सात मिनट लगेगा आलू को सॉफ्ट होने में, इसे ढककर सॉफ्ट कर लेंगे आलू को। इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, फिर से इसे ढक्कन लगाकर पका लेंगे आलू को। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। पाँच मिनट हो गया इसे पकाते हुए, हल्का सा आलू सॉफ्ट हो गया है। ढक्कन हटाकर इसे दो तीन बार इसे चला लिए हैं। इसे चेक कर लेंगे आलू को, कट करके चेक कर लें आप। एक आलू को काट कर इस तरीके से चेक कर लेंगे, आलू सॉफ्ट हो गया है। बस इसे इतना ही पकाएंगे, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है बेसन वाली सूखी आलू सब्जी। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे, इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे रोटी, पराठे या साइड डिश की तरह भी इसे सर्व कर सकते हैं। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। Thank you, bye.